पास्टेंस , पास्टेंस , तो पास्टेंस क्या होता है !! भूतकाल , भूतकाल मिन सुआ जो विप चुका है , जो काम हो गया है、 पूर्ण रुप से समाप्त हो चुका है उसको बोलेंगे भूतकाल, जैसे एकिजामबर बोल सकते हैं, जो बित किया है, जिसे आज आज कर पहले कल बीत आ, तो कल जितने भी काम हम किये उह कालागा भूतकाल, भूतकाल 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 काम हो चुका है, तो ज़ती हमें भविश अच्छा बनाना है तो भूत को आद करना पड़ेगा तब है हमारा भविश अच्छा बनेगा कैसे कि माले जे भूत काल में आप बहुत गरेबी से जिंदगी काटे आपके साथ बहुत सारे कश्ठ हुआ और जैसे ही आपका future बन गया आप अच्छे मुकाम पा लिए अच्छे जगा शिफ्ट होगे अच्छे पैसा कमाने लगे आपके परती लच्मी मा की किरपा हो गई तो आप भूत भूल गे और जब भूत भूल जाएंगे जो बिता हुआ आपके साथ जो बिता भी घटना को भ आपको वो काम करना शुरू कर देंगा अर्थार आपको भविष्या आपका भविष्या आपके हाथ में है और जब तक भूत काल को आप नहीं आज रखेंगे भविष्या समरेगा नहीं सजेगा नहीं तो आए हम भविष्या सजाने के बाद करते हैं तो पहला उसके लिए ह पर्जेंटेंस चार परकार के हुआ जिसे हम विडियो के मादियम से बताया हैं और ज़िए आप नहीं देखे हैं मेरे विडियो को पर्जेंटेंस परकार पास्टेंस भिस चार परकार के होता है तो बिना लेट किये हम शुरू करते हैं पास्टेंस का रूप, तक कितना रूप है, यह कितना है, चार प्रकार, पहले इसके क्या होता है पास्टेंस का, हिंदी होगा भूत काल, भूत मतला होता है बीता हुआ, क्या होता है, बीता हुआ, जो कार्यत समाथ हो चुका है, उसको को बोलते हैं बित गिया है भूद कराता है उसको बोलते हैं अब देखते हैं इसका पार्ट कितने परकार के होता है तो यह फोट करकर फोट होता है उव nu शान करता हैसे परदेंतेंस पास पर देंस था चाट परकाड बाद उसी तरह से पास्ट इंट कशा तो परहला जाएगा सींपबर कि भी पास्ट तेंज है ओड हो फिए चंपन्य ऐस्ट दूसरा कि इंटीब स्टेंज continuous tense दूसरा हुआ past continuous tense किसरा हुआ past perfect tense past perfect tense और चौता हुआ past perfect यह perfect टी है यह c है यह p e r f e c t perfect continuous tense continuous tense देखिए बढ़े आज़ देखिए देखिए पहला है क्या है simple past tense दूसरा क्या है past continuous tense तिसरा क्या है past perfect continuous tense इसरा से चार tense हुआ तर चौता है